हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, इस समय आप लोगों का यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम चल रहा है। फ्रेंड्स, आज 24 मार्च 2022 को सामान्य हिंदी का आप लोगों का पेपर हुआ था। फ्रेंड्स, जो सामान्य हिंदी का पेपर है class 12 का है, अर्थात कक्षा 12 का पेपर है। फ्रेंड्स, इसमें आप लोगों को पूरा जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया था उसका यहाँ पे आप लोगों को हल कराएंगे। फ्रेंड्स, हल कराने से पहले आप लोग पहले इस पेपर को देख लीजिए कि प्रश्न कैसा पूछा गया था। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने ये समय है। यदि आप पेपर दिए होंगे तो आपको समय पता होगा कि तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलता है। ठीक है फ्रेंड्स, फिर इसके बाद निर्देश, निर्देश जो दिया होता है इसको पढ़ना जरूरी होता है। फ्रेंड्स, पहला निर्देश था कि पंद्रह मिनट में आप लोगों को क्या करना था कि ये प्रश्न पत्र जो था इसको पढ़ना था। फिर इसके बाद सेकंड नंबर का निर्देश था कि इसमें दो खंड है, यानी खंड क और खंड ख। फ्रेंड्स, इसमें दोनों खंड के सभी प्रश्नों को करना अनिवार्य है। तो चलिए फ्रेंड्स देखिए, खंड क के यहाँ पे आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न अर्थात आपके ऑब्जेक्टिव वाले प्रश्न थे। फ्रेंड्स, यहाँ पे पहला प्रश्न था कि वासुदेव शरण अग्रवाल की कृति, ये चार ऑप्शन था, इसमें से आपका एक सही प्रश्न था, उसका आंसर देना था। फ्रेंड्स, पहले प्रश्न पत्र को देख लेते हैं, इसके बाद सभी प्रश्नों को हल करके आपको समझाएंगे कि किसका आंसर क्या होगा। फ्रेंड्स देखिए, इसमें टोटल पांच प्रश्न पूछे गए थे। ठीक है, फिर इसके बाद यहाँ पे आता है प्रश्न नंबर दो। फ्रेंड्स, प्रश्न नंबर दो में इसी प्रकार देखिए, रस कलश किसकी रचना है, इसके सामने चार ऑप्शन था और इसका आंसर आपको बताना था। फ्रेंड्स, इसी प्रकार यहाँ पे भी इसका पांच प्रश्न थे और प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर के थे। फिर इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने यह प्रश्न तीसरा था कि दिए गए गद्यांश पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों को उत्तर देना था। तो फ्रेंड्स, इसको क्या करना था कि पहले आपको पढ़ना था, पढ़ने के बाद क्या करना था फ्रेंड्स कि ये प्रश्न आपके सामने थे, इसका आंसर देना था। फिर लिखा है फ्रेंड्स अथवा, अथवा का मतलब होता है कि आप इस प्रश्न को हल करें या यहाँ पे दिया है इसको पढ़ना था, इसमें से इसके नीचे पांच प्रश्न थे, तो इन दोनों प्रश्न, चाहे ये प्रश्न चाहे ये प्रश्न, इन दोनों प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न को हल करना था। ठीक है फ्रेंड्स, आप समझ गए होंगे। देखिए आपके सामने ये प्रश्न चौथे नंबर का था। फ्रेंड्स, चौथे नंबर का प्रश्न क्या था कि पद्यांश था, इसको आपको पद्यांश पढ़ना था, इस पे जो आधारित पांच प्रश्न थे उसको देना था। ठीक है, इसका आंसर देना था। या अथवा करके यहाँ पे लिखा है, इस प्रश्न को आप हल करें या इसके आगे यह पद्यांश था इसको पढ़ना था, इस पे जो ये पांच प्रश्न पूछे गए थे इसका आंसर, यानी कि इन दोनों प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न करना था। फिर इसके बाद पांचवें नंबर का प्रश्न था कि निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी कृत प्रमुख कृतियों का उल्लेख कीजिए। ठीक है, और अस्सी शब्दों में देना था। तो देखिए ये फ्रेंड्स आपके सामने तीन है, इसमें से किसी एक का वर्णन करना था। ठीक है, किसी एक का, ये तीनों में से किसी एक का करना था। फिर इसके बाद इधर प्रश्न था फ्रेंड्स ख नंबर का कि एक कवि का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी प्रमुख कृतियों को उल्लेख, यानी कि तीन नाम है, इसमें से किसी एक, जैसे मैथिली शरण गुप्त का आ रहा है आपको तो मैथिली शरण गुप्त के बारे में लिखना था, या महादेवी वर्मा या सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्याल अज्ञेय, यानी कि इन तीनों में से किसी एक के बारे में लिखना था आप लोगों का। छठवां नंबर का प्रश्न देखिए फ्रेंड्स था कि पंच लाइट अथवा बहादुर कहानियाँ जो है उसका सारांश लिखना था। इन दोनों में से जो आ रहा है उसको कीजिए, या यहाँ पे दो था, ध्रुव यात्रा बहादुर कहानी के जो उद्देश्य थे उन दोनों में से कोई एक करना था। चाहे इस इन दोनों में से कोई एक करें, चाहे इन दोनों में से कोई, यहाँ पे एक ही प्रश्न करना था। सातवें नंबर का प्रश्न था आपका कि स्वपठित खंड काव्य के आधार पर किसी एक खंड के एक प्रश्न का उत्तर अधिकतम शब्द में दीजिए। फ्रेंड्स देखिए इन दोनों प्रश्नों को पढ़िए, इन दोनों प्रश्न में से कोई एक प्रश्न था, खा वाला में से इन दोनों प्रश्नों को पढ़िए, इन दोनों प्रश्नों में से जो आ रहा है एक प्रश्न का उत्तर देना था। इसी तरह जो ग था इन दोनों प्रश्नों को पढ़ना था, इन दोनों में से जो प्रश्न आपको आ रहा है उसका आंसर देना था। इसी तरह जो घ का है इन दोनों प्रश्नों को पढ़ना था, इन दोनों प्रश्न में से जो आंसर आ रहा है उसको देना था। फ्रेंड्स पहले आप प्रश्न को, प्रश्न पत्र को अच्छी तरह देखिए, फिर इसके बाद आपका जो ऑब्जेक्टिव वाला प्रश्न है उसको आप हल कराएंगे। देखिए अंगिया के आप देख सकते हैं कि इस प्रकार प्रश्न था, ये दोनों प्रश्न को आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार इन दोनों में से आपको पढ़ना था, इसको पढ़ें या इसको, इसमें दोनों से पढ़कर इसका क्या करना था कि हिंदी में अनुवाद करना था, ठीक है। ये संस्कृत में लिखा है, इसका इन दोनों में से देखिए एक प्रश्न यह था, ये इन दोनों में से किसी एक का हिंदी में अनुवाद करना था। इसके बाद ख वाला था, इसको भी क्या करना था फ्रेंड्स कि एक संदर्भ हिंदी में अनुवाद, यानी इन दोनों में से किसी एक का हिंदी में अनुवाद करना था, ठीक है फ्रेंड्स। फिर इसके बाद नौवें नंबर का प्रश्न था कि एक का अर्थ लिख कर अपने वाक्य में प्रयोग करना था। इसमें से किसी एक का मुहावरा दिया है, इसमें से उसका अर्थ लिखना था और इसमें से इसका क्या करना था, आपको अपने वाक्यों में लिखना था, शब्दों में लिखना था, ठीक है फ्रेंड्स। इस चारों में से किसी एक का ही लिखना था। इसके बाद दसवें नंबर का था कि निम्नलिखित शब्दों के संधि विच्छेद के सही विकल्प का चयन कीजिए। तो फ्रेंड्स इसमें था कविंद्र, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही होगा उसका आंसर देना था। फ्रेंड्स जितने भी ऑब्जेक्टिव वाले सभी प्रश्न कराएंगे, बस आप देखते रहिए। सेकेंड नंबर का था कि देवेश था, इसका संधि विच्छेद करना था। ये चार ऑप्शन है, इसमें से कौन सा आंसर सही होगा उसका आंसर देना था। थर्ड नंबर का इस प्रश्न में से चार ऑप्शन है, इसमें से एक सही है उसको देना था। ख नंबर का था कि विभक्ति और वचन के अनुसार सही चयन कीजिए, यहाँ से सही चयन करना, चार ऑप्शन में से एक आंसर सही है। थर्ड में से इसमें से कोई एक सही है। फिर ग्यारह नंबर का था, इसमें से कोई एक सही, मतलब कि यहाँ पे था कि शब्द युग्मों का सही अर्थ चयन करके लिखिए, यानी कि इसको देखना था, इसमें आंसर बताना था। इसी प्रकार सेकेंड, अब ख वाला देख सकते हैं फ्रेंड्स, पढ़ सकते हैं, ग का भी पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं आप हैं। इसी तरह देखिए घ का प्रश्न था और यहाँ पे बारह नंबर का प्रश्न देख सकते हैं फ्रेंड्स, वीर अथवा करुण रस का लक्षण और एक उदाहरण, यानी कि इन दोनों में से कोई एक के बारे में लिखना था, उसका उदाहरण भी लिखना था। इसी तरह ख वाला भी था, इसी तरह ग का था, इन दोनों में से कोई एक का ही लिखना था। तेरह नंबर का प्रश्न, इसको पढ़िए, इन दोनों में से किसी एक का आंसर आपके बोर्ड के एग्जाम में लिखना था। फ्रेंड्स इसी तरह चौदह नंबर का प्रश्न था, चौदह नंबर में से एक पर अपनी भाषा शैली में निबंध लिखना था, यानी कि इसमें से पाँच दिया है, पाँच में किसी एक पे जिस पे आपको समझ में आ रहा है उस पे आपको अपने शब्दों में आंसर लिखना था। चलिए फ्रेंड्स, जो स्टार्टिंग में ऑब्जेक्टिव वाले प्रश्न थे उसका आंसर क्या होगा यहाँ पे देख लेते हैं। फ्रेंड्स पहला प्रश्न था क, वासुदेव शरण अग्रवाल की कृति है। फ्रेंड्स जो वासुदेव अग्रवाल की कृति है इसमें से आप चार ऑप्शन है, इसमें से आपका जो है सेकंड वाला माता भूमि, ये वासुदेव शरण अग्रवाल की कृति है, इसका आंसर यही होगा। ठीक है, फिर इसके बाद अन्य है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना कौन सी थी। इसमें आपका पहला प्रश्न का आंसर सही होगा कि हिंदी साहित्य की भूमिका जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना थी, ये आपका आंसर नंबर फर्स्ट सही है इसमें। ग में देखिए कि प्रमोद जी सुंदर रेड्डी की रचना है, ये चार ऑप्शन था, इसमें से आप मेरा मेरे विचार, ये आपको क्या था, प्रमोद जी सुंदर रेड्डी की रचना है। फिर इसके नंबर बाद देखिए घ का था अग्नि की उड़ान, तो अग्नि की जो उड़ान है इसमें आपका चौथा नंबर का डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की रचना है। फिर इसके बाद अन्य वाला था कि रेणु की कृति ठुमरी किस भाषा पर आधारित है। फ्रेंड्स इसको तो आप छोड़ दीजिएगा, देखिए ये अभी नहीं बता पाएंगे। देखिए दूसरे नंबर का रस कलश किसकी रचना है, तो इसका तीसरे नंबर का जो ऑप्शन है ये सही है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है। ठीक है फ्रेंड्स, फिर इसके बाद देख लीजिए इसका आंसर आपका भारत भारत भारती है इसकी रचना। ग का आंसर है चौथा इत्यलम, इसका मतलब इत्यलम इसका आंसर होगा। और अन्य का है, ये दोनों प्रश्न को आप फ्रेंड्स छोड़ दीजिए। तो फ्रेंड्स ये आपके बोर्ड के एग्जाम में सभी प्रश्न पूछे गए थे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।